नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं life simplified hindi और मैं हूं अभिषेक। दोस्तों, आज मैं आपसे share करने वाला हूं एक स्टोरी, एक ऐसी स्टोरी जो मेरे दिल के बहुत करीब है और इस स्टोरी से मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग भी काफ़ी रिलेट कर पाएंगे। ये स्टोरी है एक छोटे से बच्चे की जो इस दुनिया में आया और वो इस दुनिया में आके अपना एक नाम बनाने की कोशिश करता है और अपने आप को ढूंढने की कोशिश करता है। जब उसका जन्म हुआ उसके फैमिली में, तो उसके परिवार वाले बहुत ही ज़्यादा खुश थे। वो इसलिए खुश थे क्योंकि उन्हें लगा कि उनके परिवार में कोई ऐसा बच्चा आया है जो अब उनके परिवार की जो लेगेसी है, उनके परिवार की जो परंपरा है, उस परंपरा को वो आगे बढ़ाएगा और उस लेगेसी के बोझ को वो अपने कंधों पे लेके आगे चलेगा। लेकिन उस छोटे से बच्चे को ये नहीं पता था कि जैसे ही वो पैदा हुआ उसके साथ ही एक आइडेंटिटी उसके फैमिली की, उसकी सोसाइटी की, उसके चारों तरफ रहने वाले लोगों की, ये सारी आइडेंटिटीज़ उसके साथ जोड़ दी गई हैं। तो जब वो बच्चा बहुत ही छोटा था, उसका माइंड एकदम प्योर था। वो एक छोटा सा बच्चा था जो जिज्ञासा से भरा हुआ था और बहुत ही एक्साइटेड था इस फिज़िकल वर्ल्ड में अपने लाइफ को जीने के लिए और जिस तरह से ये दुनिया है उस तरह से परसीव करने के लिए। लेकिन जैसे जैसे वो धीरे धीरे बड़ा होता गया, उसके माइंड में बहुत सारी इन्फॉर्मेशंस, बहुत सारी जानकारी फीड कर दी गई, उसके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें भर दी गई। और वो चीज़ें क्या है? उसकी आइडेंटिटी, उसकी सोसाइटी में जो पोजीशन है वो, उसकी जाति, उसका रिलीजन, तो ये सारी चीज़ें उसके साथ जोड़ दी गई और उसे ये बताया गया कि तुम ये हो और तुम्हारी ये आइडेंटिटी है और तुम्हें इसी के साथ जीना है। और इस इन सारी जानकारी के वजह से उसका जो प्योर माइंड था वो करप्ट हो गया। इसका मतलब ये कि जब वो इस दुनिया में आया था तो वो एक प्योर सोल था, उसके साथ कोई आइडेंटिटी जुड़ी हुई नहीं थी। बट जैसे ही वो थोड़ा बड़ा हुआ और थोड़ा समझने लायक हुआ तो उसे चीज़ें बता दी गई और उसके माइंड को करप्ट कर दिया गया। और वो अपने आप को एक सोसाइटी से और एक आइडेंटिटी से, जो कि एक झूठी आइडेंटिटी है, उससे जोड़ के इस ज़िंदगी को जीने लगा। वो सारी चीज़ें वो करने लगा जो उसे कहा गया करने के लिए। वो सारे गोल्स वो अचीव करने लगा जो वो सोचता था कि सोसाइटी में अचीव करने से उसे सोसाइटी एक्सेप्ट करेगी, अपनाएगी। और कहीं ना कहीं उसके मन में एक फियर, एक एक डर भी आ गया। एक ऐसा डर जो हमेशा रहता था और वो समझ नहीं पाता था कि ये डर उसके मन में क्यों है, वो अपने लाइफ से खुश क्यों नहीं है, वो ऐसा क्या गलत कर रहा है कि वो जो भी चीज़ें कर रहा है उन चीज़ों से वो खुश नहीं है, जबकि वो सारी चीज़ें कर रहा था जो लोग कहते थे उसे करने के लिए, जो सोसाइटी डिमांड करती थी उससे, जो फैमिली डिमांड करती थी। वो इस कंफ्यूजन में इसलिए जी रहा था क्योंकि वो एक सेकेंड हैंड लाइफ जी रहा था। वो एक ऐसी लाइफ जी रहा था जो उसे पहले से बता दी गई है कि आपको ऐसी लाइफ जीनी है, ऐसे ही होता है और आपको यही करना है। और इस कंफ्यूजन के वजह से उसे वो हैप्पीनेस कभी नहीं मिली जो कि तब मिलती जब वो एक फर्स्ट हैंड लाइफ जीता और लाइफ को वो अपने तरीके से, अपनी समझ से जीता। चूँकि उसकी जो खुशियों की जो डोर थी वो उसके हाथ में नहीं थी और वो अपनी खुशियों की रिस्पॉन्सिबिलिटी, जो सारी जिम्मेदारी है वो दूसरे लोगों को दे चुका था, क्योंकि अब उसे खुश होने के लिए दूसरे लोगों का अप्रूवल चाहिए था। अगर लोग अप्रूव करें कि हाँ तुम अच्छे हो, तुम अच्छा काम कर रहे हो, तो वो खुश होता था, और अगर लोग अप्रूव ना करें तो वो दुखी हो जाता था। लेकिन अगर वो सब कुछ करता भी था और अगर उसे अच्छी अप्रूवल मिलती भी थी, तब भी उसके मन में कहीं ना कहीं एक खालीपन था, क्योंकि वो वही सारी चीज़ें कर रहा था जो सोसाइटी डिमांड कर रही थी उससे। वो एक्चुअली वो सारी चीज़ें नहीं कर रहा था जो वो खुद करना चाहता है, क्योंकि उसे तो पता ही नहीं था कि वो खुद करना क्या चाहता है, क्योंकि उसे बचपन में ही बता दिया गया था कि सारे लोग अपनी लाइफ इस तरीके से जीते हैं, अपने फैमिली को इस तरीके से संभालते हैं और तुम्हें भी अपनी लाइफ को इसी तरीके से जीना है। उसे ऑलरेडी एक पाथ दे दिया गया था और कहा गया था कि तुम्हें बस इसी रास्ते पे चलना है। और इस कारण से वो अपने लाइफ में कम्प्लीटली पूरी तरह से कंफ्यूज हो चुका था, क्योंकि खुशी उसे मिल नहीं रही थी, सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि नहीं थी उसके लाइफ में। और फिर अचानक एक दिन उसने ये रियलाइज़ किया कि वो ये सारी चीज़ें करके थक चुका है और अब उसे ऐसी लाइफ नहीं जीनी है। और फिर उसने अपने अंदर झांकना शुरू किया, जिस इनर सेल्फ से वो दूर चला गया था अपने फॉल्स आइडेंटिटी के साथ। उसने शुरू किया उस इनर सेल्फ को फिर से करीब से जानने के लिए। और फिर इस समय उसे एक नया जीवन मिला, एक लाइफ में एक नया उद्देश्य मिला जीने के लिए। और अंततः उसे ये समझ में आया कि उसे करना क्या है और वो ये समझ पाया कि वो अपने आप को और पहले खुद को जानना चाहता है। तो ये स्टोरी थी उस लड़के की जिसने अपने नए जीवन की शुरुआत कर दी खुद को जानने के लिए। तो आप भी मुझे प्लीज़ कमेंट करके बताएँ कि क्या आपने अपने नए जीवन की शुरुआत कर दी है या आप अभी भी इस लाइफ के और इस सोसाइटी के साइकिल में फंसे हुए हैं। आज के लिए इतना ही। नमस्ते।